दोस्तों आज जो मुवी में आपके लिए लेकर आया हूँ वो कई सारे देशों में बेन है लेकिन एनिहाओ मुझे ये मुवी मिल ही गई इसके बारे में ना तो इंटरनेट पर डिटेल्स अवेलेबल है और ना है किसी प्लेटफॉर्म पर लेकिन आप सभी को इस वीडियो म में इस मुवी का पूरा एक्स्प्लिनेशन मिलेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में मुवी के फर्स्ट सीन में एक लड़की जंगल में भाग रही थी वो पूरी तरह से खून में लथपत और बहुत ज़्यादा घायल होती है तभी अचानक पीछे से एक आदम की लड़की अपनी कार में है और अपनी फ्रेंड्स क्लेर और रोस को केंपिंग ट्रिप के लिए पिक करने जा रही है फिर वो तीनों अपनी एक और फ्रेंड्स सारा के घर पर जाते हैं जहां पर क्लेर और एना रोस को उसे लेने जाने को कहते हैं सारा और रोस बच्पन क में ट्रिप पर ले आती है नेक्स्ट सीन में वही आदमी एना की लाश को गसीट कर ले जाता है और उसके पेरों को रस्ति से बांद कर उसे उल्टा लटका देता है और फिर वो उसके दोनों हाथ के पंजो को कार देता है जिसके बाद में मूवी वापीस से प्रेजन टाइम म आती है यहाँ पर चारों लड़किया रास्ते में है और यह सभी बहुत इंजोई कर रहे हैं वे सभी लोग जंगल में एंटर होते हैं और एना कार को ड्राइव कर रही थी उसका ध्यान मेप पर होता है और तभी वहाँ पर अचानक रास्ते में एक जर्मन लड़का एरिक आ जाता है जिसे कार से टकर होने ही वाली थी लेकिन वो जिसे तेसे बच जाता है एरिक को ज़्यादा चोटे नहीं आती वो जल्दी उट जाता है और क्लेर उससे थोड़ा फलर्ट करती है जिसके बाद में वे लोग महां से चले जाते हैं थोड़ी दूर जाने के बाद मे ये चारो लड़किया रास्ता भटक जाती है और उन्हें रास्ते में एक आदमी दिखाई देता है जिसे देखकर वे गाड़ी रोग देती है उससे रास्ता पूछने के लिए इस आदमी का नाम फिलिप होता है और वो दिखने में बहुत ज़्यादा खतरनाक लग रहा था वो उन लड़कियों के पास आता है और उन्हें गूरने लगता है रोज को ये सब बड़ा ही अज़िब लग रहा था और वो सब को वहां से जाने के लिए केती है मगर क्लेर उससे रास्ता पूछ रही थी और अचानक से उस आदमी के पास से एक मास का तुकला गिर जाता है जिसे ये सब लड़किया नोटिस कर लेती है और जल्दी ही वहां से निकल लेती है फिलिप इन सभी लड़कियों को जाता हुआ देख रहा था और तबी उसके पीछे से उसका दोस्त सैमुल आता है और ये भी पूरी तरह से खून में लटपत था जो कि फिलिप के साथ साथ उन लड़कियों को जाते हुए देखने लगता है और फिर थोड़ी देर के बाद में चारों लड़किया केनेडियन वूट्स के स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुच जाती है सब कार में से अपना सामान और टेंट निकालते हैं और जंगल के अंदर जाने लगते हैं थोड़ी दूर चलने पर एना कलेर को एकडम से रोकती है और बताती है कि वो अभी अभी एक ट्रेप के उपर पेर रखने वाली थी उस ट्रेप के उपर एक कपले की निशानी होती है जिससे की एना समझ जाती है कि यहाँ पर ट्रेप लगा हुआ है जिसके बाद में वे सबी उस ट्रैप को इग्नोर करके आगे निकल जाते हैं और फिलिप और सेमॉल भी उनका पीछा करते रहते हैं फिर काफी दिर तक चलने के बाद में चारो लड़किया अपने केम्पिंग पॉइंट पर बहुच जाती है सारा एना के किसी बात से नाराज होकर वहाँ से चली जाती है और रोज उसके पीछे पीछे जाती है क्लेर और एना टेंट लगाने लगते हैं और सारा तालाब में स्विम करके बाहर आती है जिसके बाद में वो रोज के साथ में बेर पिने लगती है तबी हमें पता चलता है कि सारा प्रेगनेंट है और उसका अभी अभी ब्रेकप भी हुआ था और वो रोज से कहती है कि वो ये बात किसी को भी न बताएं जिसके बाद में वे दोनों वापस चले जाते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि फिलिप और सेमुल वही पर है जो कि उन्हें दूर से देख रहे थे रात होने पर चारों लड़किया बॉनफायर के पास में इंजोय कर रही थी और क्लेर सभी के फोटोस क्लिक कर रही थी और उस साइड में रखा हुआ पानी पीने जाती है तब ही फ्लेश चमकता है और उससे अपने ठीक सामने फिलिप खड़ावा दिखाई देता है वो चिला कर बाकी सब के पास आती है और उन्हें ये बताती है कि अभी अभी उसने उससी आदमी को देखा है जिससे कि उन्होंने रास्ता पूछा था और फिर सब लड़किया टॉच लेकर देखने जाती है पर उन्हें वहाँ पर कोई भी चीज नहीं दिखाई देती है वे सबी वापस आते हैं और फिर सो जाते हैं अगले दिन उठकर सब टेंड से बाहर आते हैं और तालब में नहने के लिए चले जाते हैं और दूसरे तर उसे वहाँ से कुछ इसमयल आती है और वो जब देखने जाती है तो फिसल जाती है वो देखती है कि पेड़ के पास में बहुत सारा ताजा-ताजा खुन पड़ा हुआ है और वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और चिलाने लगती है एना की आवाज सुनकर बाकी की लड यहां ने फिलिप खड़ावा दिखाई देता है जो कि केमरे के थ्रूँ क्लेर की आंख में एक तीर मार देता है और क्लेर वहीं जमीन पर गिर जाती है फिर बाकी की लड़किया यही देखकर वहां से भागने लगती है और सामने से सेमुल आता है और एना के मुपर अपनी गंद से मार देता है और वो वही पर भ्योश हो जाती है रोज और सारा वहां से दूसरे तरव भागते हैं मगर फिलिप उनके सामने आ जाता है रोज उसके मूँ पर मारती है जिससे की वो गिर जाता है और दोनों वहां से भाग जाती है जिसके बाद सेमुल रोज के पेर पर गोली मार देता है जिससे की वो गिर जाती है सेमूल सारा पर भी गोलिया चलाता है लेकिन वो बच जाती है और वहाँ से भाग जाती है यहाँ पर कलेर अभी भी जमीन पर पड़ी हुई थी और वो अंग दर्द में पड़ी हुई थी उसकी आखों के आर पार फिलिप का लगाया हुआ तीर गुसा हुआ था जिसके बार में फिलिप उसके पास जाता है और उसकी आख से उस तीर को निकाल लेता है तीर के साथ साथ कलेर की आख भी भार आ जाती है जिससे की फिलिप खा लेता है और फिर फिलिप सारा का पीछा करने निकलता है सारा बहुत देर तक भागने के बार में एक गुफा में पहुच जाती है जहां पर बहुत ज़्यादा अंदेरा होता है वो वहाँ पर पड़ा हुआ एक लकड़ी का तुकड़ा उठा लेती है और फिलिप उसका पीछा करते करते गुफा में घुज जाता है और उसके पास पहुशते ही सारा उसे लकडी से मार देती है जिससे कि वो भेऊश हो जाता है और सारा गुफा से बाहर आ जाती है और फिर थोड़ी दूर भागते भागते सारा एक पेट से जाकर टकरा जाती है और वो वहीं पर ब्योशा जाती है और जब सारा को होश आता है तो वे देखते है कि रोज एक पेट से बंदी हुई है और एना भी वहाँ पर मौझूद है जिसके पास में सेमुल जाता है और वो एना का बड़ी बेहरेमी से रेप करता है जिसे देखने के बाद में सारा जोड़ जोड़ से चिलाने लगती है और फिर एना के रेप करने के बाद में सेमुल एना के पेट में चाको गुसा कर उसे मार डालता है फिर नेक्स्ट सीन में हमें देखते हैं कि सारा के पास में फिलिप आता है और उसके बाल पकड़कर उसका सीर पेड़ पर मारने लगता है और फिर वो उसका रेप करने के लिए आता है फिलिप सारा की तरफ बड़ी रहा था कि तबी सारा को जमीन पर से एक फावड़ा मिल जाता है जिससे कि वो फिलिप के सर पर मार देती है और फावड़ा फिलिप के सीर में धस जाता है और फिलिप की वही पर मौत हो जाती है जिसके बार में ये सीन यही पर कट हो जाता है और नेक्स्ट सीन में सेमॉल एना की लाश को ले जाकर एक बेग में डाल देता है वो लड़कियों के टेंट में जाकर उनका रखावा सामान देखने लगता है सेमॉल को एक दम से पीछे से कुछ आवाज आती है जिसे देखने के लिए वो वहाँ पर चला जाता है और तबी सारा रोस के पास आती है और उसकी रस्सी काटने की कोशिश करती है लेकिन इतने में सेमुल वहाँ पर वापस आ जाता है और सारा टेंट में छुप जाती है सेमुल अब रोस का रेप करने वाला था और वो रोस के पास आने की कोशिश करता है तबी सारा उसकी गन उठाकर उसके पीछे आकर खड़ी हो जाती है लेकिन उसे गन चलाना नहीं आती थी ये देखने के बार में सेमॉल उसके पास आने लगता है लेकिन एक दम से उससे गन चल जाती है और सेमॉल को लग जाती है सारा सेमॉल के उपर दो गोलिया शूट करती है और फिर वो रोस के पास आती है और उससे छुडाने के बार में दोनों जाने लगते हैं सारा और रोस जैसे तेसा थोड़ी दुर चलते हैं लेकिन रोस अब चल नहीं पा रही थी क्योंकि उसके पेर में गोली लगी हुई थी और फिर सारा उसके पेर से गुली निकालने की कोशिश करती है जिससे की रोज महीं पर भ्योश हो जाती है और फिर सारा उसे अपनी पीट पर उठा कर जंगल के रास्ते अपनी कार तक ले आती है सारा रोज को जैसे ही कार में बिठाती है कि तभी वहाँ पर सेमॉल आ जाता है और सारा के उपर गोल्या चलाने लगता है लेकिन रोज जैसे तेसे बच जाती है और वो सारा को पीछे कार में बिठाती है और वहाँ से निकल जाती है Samuel से बचने के लिए रोज गाड़ी बहुत तेज चला रही थी और तभी अचानक सामने से वही जर्मन ललका इरिक आ जाता है जिसे की टक्कर होने ही वाली थी लेकिन जैसे तेज से रोज इरिक को टक्कर होने से बचा लेती है और उसके कार का एक्सिडेंट हो जाता है फिर इरिक आकर उन्हें कार से बाहर निकालने की कोशिश करता है और उसे सामने से एक और कार आती हुई नजर आती है जिससे की वो मदद मागने जाता है लेकिन उस कार में सेमॉल होता है सेमौल कार से बाहर आकर इरिक को मा डालता है और इतने में रोज महां से भाग कर वापिस जंगल में चली जाती है वो रोज का पीछा करता है और थोड़ी दूर जाकर रोज गिर जाती है जिसका फायदा उठाकर सेमौल रोज के पास आता है लेकिन वो ठीक उसी तरह के ट्रैप में फस जाता है जैसा कि इन गल्स को पहले जंगल में मिला था रोज को ट्रैप के ऊपर से कपले का निशान मिल जाता है जैसा कि एना ने उसे बताया था और सेमॉल को उस ट्रैप में फसाने के लिए वो जान बूच कर वहाँ पर गिरी थी जिसके बाद में हम यह देखते हैं कि सेमॉल अभी भी उसे ट्रैप में फसा हुआ है और उसे मही छोड़ कर रोज जंगल से बाहर निकलती है सारा के पास में आती है और दोनों हग करते हैं दोनों सही सलामत उस जंगल से बाहर आते हैं और सेमॉल की कार में बेट कर वापस अपने शेहर के तरफ लोड जाते हैं जिसके बार में ये मूवी यह पर एंड हो जाती है दोस्तों ये मूवी चार गल्स की है और इन में से एक लड़की अपने ब्रोकन रिलेशन्शिप और परसनल मेटर से ओरकम करने के लिए इन लड़कियों के साथ में केंपिंग करने के लिए इस ट्रिप पर आए हुए थे जिनका सामना दो साइकोपात इंसान से होता है और ये मैन हंटर होते हैं जो कि जंगल में आने वाले लोगों को मर डलते हैं और उनका मीड बिखाते हैं लेकिन डोज और सारा जैसे तेसर बचकर वापस आते हैं और इन्हें अपने लाइफ की वैल्यू पता लगती हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा क्योंकि मैं जल्दी जल्दी इस चैनल पर वीडियो डालता हूँ